और यूके ट्रिपल एस की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है, संवाद जारी हो रखा है आबकारी सिपाही के रिटन एग्ज़ाम की डेट को लेकर, क्योंकि प्रॉपर नोट्स बनाने में क्या होता है ना, एक भी हम पॉइंट ना छोड़ें। हे गाइस वेलकम और welcome back to Bhawini blog. So guys आज है 16 जनवरी और हमारे स्कूल खुल चुके हैं। तो अभी मॉर्निंग का वक्त हो रहा है, अभी आठ बज रहे हैं और मम्मी ने ब्रेकफास्ट बना दिया है। तो कल मकर संक्रांति का त्यौहार था तो आज घुघुती बना के कौवे को देनी होती है तो मम्मी ने रखी तो थी। वहाँ पर रखी थी, शायद कौवे ने खा लिया और मम्मी ने ग्लास में पानी भी रखा था तो पी लिया होगा। इतनी ठंड में कौन पी रहा है पानी में से। कल के कपड़े हमारे सूखे ही नहीं, कल धूप आई नहीं थी तो अभी तक छत पे ही है। अभी छत पर मैं यही देखने के लिए आ रही हूँ क्योंकि कौवे ने अपनी घुघुती खाई है या नहीं खाई है। तो अभी तो नहीं खा रखा है कौवे ने, अभी पेट भर रखा होगा, बहुत जगहों से खा लिया होगा ना इसलिए। अभी देखो मौसम कितना बेकार हो रहा है, इतना सारा कोहरा लगा हुआ है और अभी मुझे ब्रेकफास्ट करना है, फिर जाना है कॉलेज, नहीं स्कूल, हाँ कॉलेज, पहले कॉलेज जाना है। पहले मुझे कॉलेज जाना है क्योंकि मुझे अपने नए सेमेस्टर के लिए बुक्स भी लेनी है, लाइब्रेरी से पता करना है। अभी बुक्स मिली तो है नहीं वैसे सबको, तो उसका पता करना है, फिर उसके बाद वहाँ से जाऊँगी मैं स्कूल पे। तो अभी मैं ब्रेकफास्ट कर रही हूँ, पापा ने खाना खा लिया, मम्मी ने नहीं खा रखा। आज मम्मी ने मांस की पूरियाँ बना रखी है, जो मांस की दाल होती है उसको पीस के जो पूरी बनती है आज के दिन, वही बनाई है। तो मैं ब्रेकफास्ट कर लेती हूँ। पापा ने खा लिया है, पापा बता रहे हैं कि इसको उड़द की दाल कहते हैं, पर पहाड़ी में मांस बोलते हैं इसलिए। तो दोस्तों मैं रेडी हो चुकी हूँ स्कूल जाने के लिए और मैंने आज साड़ी पहन ली है बहुत दिनों बाद। और अभी मुझे जाना है पड़ोस में घुघुती बांटने के लिए, तो पड़ोस में जाती हूँ, मम्मी ने बना रखे हैं पड़ोस में देने के लिए। मुझे देर हो गई है बट मुझे जाना तो है ही। तो दोस्तों मैं घुघुतियाँ बांट के आ गई हूँ और अभी रेडी हो चुकी हूँ, अब सीधे मैं जा रही हूँ कॉलेज को, देर हो गई बहुत ज़्यादा। तो हमारे सेवन्थ क्लास में टोटल 46 स्टूडेंट हैं, लेकिन उनमें से आज आए हैं केवल पाँच बच्चे। छुट्टी के बाद फर्स्ट डे सिर्फ पाँच बच्चे आए हैं और स्कूल में बहुत सारी क्लासेस ऐसी है जहाँ बच्चे आए ही नहीं हैं। अब मैं यहाँ पे बैठी हूँ।
हम लोग पढ़ रहे हैं, देखिए आप भी मेहनत करिए, ये है मैथ की बुक और ये है साइंस की बुक। पढ़ ली है थोड़ा, पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए, पेपर आने वरना फेल हो जाएँगे आप। आपको नहीं पता कितनी मेहनत तो करनी पड़ती है इसके लिए। हमारी मैम भी।
अब मैं घर जा रही हूँ।
बाय।
दोस्तों थकी हारी मैं वापस आ चुकी हूँ घर पे क्योंकि आज बहुत कम बच्चे आए थे क्लास में। मेरी क्लास में सिर्फ़ पाँच बच्चे आ रखे थे जबकि फोर्टी सिक्स बच्चों की स्ट्रेंथ है टोटल। तो छुट्टी के जस्ट अगले दिन बच्चे बहुत कम ही आते हैं और तो फिर मैं जल्दी आ गई थी। अब कल छुट्टी है अब कल हमें जाना नहीं है क्योंकि कल गुरु गोविंद जयंती है और तो कल भी छुट्टी हो गई फिर सही हो गया मेरा काम भी कंप्लीट हो जाएगा। और अभी मैं कपड़े बदल लेती हूँ फिर खाना खा लेती हूँ। आज मम्मी ने खिचड़ी बनाई क्योंकि मकर संक्रांति में पीली चीज़ बनाते हैं ना खिचड़ी गढ़वाल साइड बनता है खिचड़ी तो इस वजह से। और मम्मी अभी यहीं पे बैठी है फ़ोन चला रही है।
तवा नहीं है काम होगी। वही इसका काम ही है और।
तो जब तक बच्चे नहीं आते तब तक मैं अपना काम कर लेती हूँ बीएड वाला। यहीं छत पे ले आई हूँ मैं अपना रजिस्टर। तो अभी शाम हो चुकी है और यूके ट्रिपल एस की तरफ़ से एक नोटिफिकेशन आया है, संवाद जारी हो रखा है आबकारी सिपाही के रिटर्न एग्ज़ाम की डेट को लेकर। जब यूके ट्रिपल एस ने अपना एग्ज़ाम कैलेंडर जारी किया था, तब आबकारी सिपाही का उसमें जो एग्ज़ाम की डेट थी वो थी थर्टी फ़र्स्ट जनवरी। लेकिन थर्टी फ़र्स्ट जनवरी तक तो फ़िज़िकल कंप्लीट ही नहीं होंगे, फ़िज़िकल आपके चलेंगे पंद्रह फरवरी तक और जिन लोगों ने भी अपना मेडिकल लगाया होगा तो उनके पंद्रह फरवरी के बाद भी हो सकते हैं या फिर पहले भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इस वजह से अब जो नई डेट है वो है मार्च में। तो रिटर्न हमारे होंगे मार्च में और इससे पहले कह रहे थे कि जब न्यूज़ में ऐसी खबर आ रही थी कि ट्वेंटी फाइव फरवरी को रिटर्न होंगे तो हम सबको यही लग रहा था कि ट्वेंटी फाइव फरवरी को होने हैं, लेकिन बोर्ड एग्ज़ाम भी है बता रहे हैं तो इस वजह से मार्च में होने हैं। अब वो मार्च में लास्ट लास्ट तक ही होंगे मुझे जहाँ तक लगता है। मार्च के थर्ड फोर्थ वीक में जो डेट फिक्स होगी वही आएगी और जब भी आएगी यूके ट्रिपल एस सी बता देगा। और इस तरह की नोटिफिकेशन मैं टेलीग्राम ग्रुप में डाल देती हूँ। अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा होगा तो मैं आज कमेंट में इसी ब्लॉग के पिन कर दूँगी अपना जो कमेंट है उसकी लिंक टेलीग्राम की, तो वहाँ से आप देख लेना। पीडीएफ वगैरह जो होती है ना यूके ट्रिपल एस सी या फिर यूके पी एस सी से, तो मैं वहीं पे अपलोड कर देती हूँ, वहाँ से आप देख लेना। तो अब आ चुकी है आबकारी रिटर्न की एक तरह से डेट ही बोल लो, क्योंकि मार्च में ही होना है। <clears throat> अभी तक ऐसा लग रहा था ट्वेंटी फाइव फरवरी को होगा, तो पंद्रह फरवरी के पंद्रह फरवरी, पंद्रह से बीस फरवरी तक फिजिकल निपट जाएँगे और फिर उसके बाद मार्च में हमारे रिटर्न एग्ज़ाम हो जाएँगे। तो अभी शाम का वक्त हो रहा है और मैं आ चुकी हूँ पढ़ने के लिए। तो थोड़ा सही लग रहा है क्योंकि अभी तक ट्वेंटी फाइव फरवरी सोच के ऐसा लग रहा था कि अब दिन ही कितने रह गए हैं, बहुत कम दिन बचे थे, लेकिन अब थोड़ा मार्च में चला गया तो थोड़ा सा टाइम मिल गया है क्योंकि मेरी इंटर्नशिप भी फरवरी में ख़त्म हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी, तो उसके बाद भी थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा मुझे। और अभी मैं अपना बाकी सारा काम निपटा के तो इसकी तैयारी भी साथ साथ करते रहती हूँ।
आप लोग भी करिए और कुछ लोग कमेंट में बोल रहे थे कि आबकारी के नोट्स दे दो। कौन से नोट्स? क्योंकि नोट्स मैंने ऐसे बना नहीं रखे। जब भी मैं सोचती हूँ कि ये वाला एग्ज़ाम आ रहा है नहीं, जब भी मैं ये सोचती हूँ कि नोट्स बना लूँ तो फिर एक एग्ज़ाम आ जाता है। फिर एग्ज़ाम आता है तो फिर नोट्स बनाने में हमारा टाइम बहुत खर्च हो जाता है ना, सबका ही होता है। तो जब भी एग्ज़ाम के लिए पढ़ती हूँ ना तो फिर ऐसे ही रफ़ कॉपी में, किसी भी कॉपी में थोड़ा सा लिख लिख के पढ़ लेती हूँ, क्योंकि प्रॉपर नोट्स बनाने में क्या होता है ना, एक भी हम पॉइंट ना छोड़ें वैसे बनाने पड़ते क्योंकि नोट्स बार बार तो बनते हैं नहीं। तो अभी तक मैंने जिला सीरीज़ वाले और हिंदी के कुछ नोट्स बना रखे हैं, वही नोट्स है मेरे पास जो कि मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ टेलीग्राम चैनल पे, आप वहाँ से देख सकते हैं। पीडीएफ पूरी दे रखी है मैंने जिला सीरीज़ वाली, जो भी बी एस नेगी में था और साथ में यूट्यूब चैनल से भी देख रखा है मैंने बहुत सारे लोगों के और इंटरनेट से भी देख रखा है, जो जो मेन मेन जिला सीरीज़ में जितने भी फैक्ट होते हैं वो सारे मैंने कवर कर रखे हैं हर जिला सीरीज़ के। अभी कुछ ज़िले रह गए, शायद तीन तीन चार ज़िला अभी रह गए हैं देहरादून वगैरह तो उनको भी मुझे कंप्लीट करना है। पर ये आबकारी रिटर्न की वजह से मैं उनके प्रॉपर नोट्स नहीं बना पा रही क्योंकि उनके नोट्स बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। वैसे तो मेरी विंटर वेकेशन थी तो मैं जिला सीरीज़ उसमें कर सकती थी, लेकिन फिर मुझे फ़िज़िकल की तैयारी करनी थी और साथ में बीएड का जो ये फाइलें मिल रही थी वो भी करना था, तो इस वजह से मैंने वो प्रॉपर कंप्लीट करे नहीं। तो अभी तो फ़िलहाल मैं छत से कपड़े लेके आ रही हूँ बहुत सारे और मुझे इनको तय करना है, फिर उसके बाद मैं अपना स्टार्ट करती हूँ पढ़ना लिखना। गायब ऑल सेट, अब मैं आ चुकी हूँ अपना पढ़ाई करने। तो दोस्तों हो गया अभी मेरी पढ़ाई का टाइम और अभी दो तीन घंटे लगातार मुझे फ़ोन पे बिल्कुल भी नहीं लगना है, क्योंकि फ़ोन पे अभी अभी मैं लगी हूँ, नोटिफिकेशन वगैरह मैंने अपलोड करी थी अपने मेन वाले चैनल पे, तो मेरी आँखों में दर्द हो जाता है फ़ोन पे अगर मैं ज़्यादा देर तक देखती हूँ तो, क्योंकि ज़्यादातर काम मेरा फ़ोन का ही रहता है। बीएड वाला काम मुझे फ़ोन से ही करना होता है, फ़ोटो वगैरह से, तब इस वजह से। तो अभी जो ये दिन है हमारे संघर्षों के, वो बहुत ज़्यादा अच्छे वाले दिन हैं, मतलब कि ये वापस कभी नहीं आएँगे, क्योंकि जब सफलता मिल जाती है ना तो उसके बाद तो फिर हम जब दूसरी जॉब की तैयारी करते रहते हैं, जैसे एक जॉब एक हमारी नौकरी लग गई, फिर उसके बाद दूसरी तैयारी कर रहे हैं, फिर तीसरी तैयारी कर रहे हैं, तो वो वाली जो तैयारी होती है ना, वो वैसी वाली तैयारी नहीं होती जो अब वाली होती है, जब कोई सी भी जॉब हमारे पास होती नहीं है। जब तक हमें किसी भी एक जॉब में सफलता ना मिल जाए तो तब तक वाली जो तैयारी होती है वो सबसे स्पेशल होती है। तो उसको ना बिल्कुल जी के, बिल्कुल मैं एक्सप्लेन नहीं कर पा रही हूँ कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। अगर किसी को <laughs> समझ में आ रहा होगा तो कमेंट कर देना कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। मैं ये बोलना चाह रही हूँ कि जैसे अभी हम लोग तैयारी कर रहे हैं तो हमें उस पल को जी कर तैयारी करनी चाहिए, ना कि बहुत ज़्यादा प्रेशर में आके तैयारी करनी चाहिए, ऐसे नहीं करना चाहिए। क्योंकि ये जो दिन है अभी तैयारी वाले, जब हमें सफलता मिल जाएगी तो ये दिन वापस नहीं आएँगे और हम इन दिनों को आ, सोच के इतने दुखी होंगे कि हम कितना ज़्यादा प्रेशर में थे उस वक्त जब हम पढ़ रहे थे, क्यों हम इतना प्रेशर ले रहे थे, हम खुश होकर भी तो तैयारी कर सकते हैं ना। तो यही मैं कहना चाह रही हूँ, अगर आपको समझ में आ रहा होगा तो। तो <clears throat> अब मैं भी पढ़ाई कर लेती हूँ, काम वाम मेरा सारा हो गया है। टाइम कितना हो रहा है देखती हूँ। हाँ तो बिल्कुल सही टाइम हो रहा है, अभी छः सत्तावन हो रहे हैं, सात बजे से मेरी पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगी। अभी देखती हूँ मेरी अच्छा बुक वहाँ पे रखी है, तो वो सारी बुक का सात बजे से मेरी पढ़ाई स्टार्ट होगी, सात से आठ, आठ से नौ, दो घंटा पहले कंटिन्यू पढ़ लेती हूँ, फिर देखती हूँ। यार मम्मी खाना ला गई है, मैंने मना किया था कि मुझे नहीं खाना है, मैंने अभी अभी स्कूल से आके खाना खा रखा है, इतनी सारे खिचड़ी खा रखी है, फिर उसके बाद भी मैं नहीं खा सकती। और इस रात में हरी सब्जी खाने का तो मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं है, बिल्कुल घास जैसी दिख रही है। सो, नया दिन निकल चुका है और साढ़े चार बज रहे हैं। चार बजे मैं उठ गई थी पढ़ने के लिए। अभी हिंदी के एमसीक्यू सॉल्व कर रही हूँ और बहुत ज़्यादा ठंडी हो रही है, नींद भी लग रही है। ऐसा लग रहा है कि अपने आप को ऐसे ढक लूँ कि कहीं से भी हवा ना आ पाए, क्योंकि बहुत ठंडी लग रही है सुबह सुबह। आंखें मेरी ऐसी लग रही होंगी अभी जैसे कि मैं रो रही हूँ, पर ऐसा नहीं है। मेरी आंखों में आंसू वो सुबह सुबह मॉर्निंग वाले हैं ठंडी की वजह से, और नींद भी मुझे उतनी आ रही है क्योंकि इतनी जल्दी उठते हैं तो अचानक से नींद खुलती नहीं है। तो चलो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए मैं पढ़ लेती हूँ। Bye bye, take care.